आइए सुने कार्यक्रम Hawa Mahal.
लीजिए सुनिए Jhalki : Rishton ki Dukaan, लेखक Rakesh Nigam, निर्देशक Tasveer Abidi.
अरे झुमका गिरा रे, अरे भैया बरेली की बजा। वाह गुरु वाह, अरे क्या डेकोरेशन किया है दुकान का।
मक्खन लाल, ये रिश्तानंद महाराज की रिश्तों की दुकान है।
जी।
ये देखो, मछली फंसाने के लिए कांटे में चारा और ग्राहक फंसाने के लिए दुकान में दिखावा बहुत जरूरी है।
हाँ? अरे वाह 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 वाह।
अरे हाँ, वो पब्लिसिटी का क्या हुआ?
अरे गुरु जोरदार पब्लिसिटी की है, पर्चे बंटवाए हैं, शहर भर की दीवारों पर लिखवा दिया है।
हाँ।
अरे गुरु केबल टीवी से विज्ञापन दिया है। अरे और ये देखो आज के अखबार में एडवर्टीजमेंट।
अरे लाओ देखो तो।
आ, देखिए ये लीजिए।
सभी प्रकार के रिश्तेदारों, पति पत्नी, माता पिता, पुत्र पुत्री इत्यादि प्राप्त करने का एकमात्र स्थान।
हाँ जी,
किसी भी प्रकार की कार्य की सफलता के लिए रिश्तों की बाधा का समाधान, रिश्तानंद महाराज की रिश्तों की दुकान।
समाधान दुकान।
वाह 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 वाह।
गुरु ये विज्ञापन हम लोगों के सुनहरे भविष्य की बेरर चेक है।
लेकिन अभी तक कोई ग्राहक क्यों नहीं आया?
आ, ये अरे, बड़ी लंबी उम्र है।
किसकी? मेरी?
अरे आपकी नहीं गुरु, ये अखबार क्या देख रहे हो?
हाँ?
अरे सामने देखो गुरु, वो देखो।
अरे ये मैडम तो इधर ही चली आ रही हैं।
हाँ?
लहराती, बल खाती, मक्खन प्रसाद।
अरे लाल गुरु आ,
हाँ हाँ मेरे लाल, जल्दी से आ जाओ फार्म में, कहीं ऐसा ना हो कि इनकी बातों की फास्ट बॉलिंग हम लोगों को क्लीन बोल्ड कर दे।
आ गया,
एक्सक्यूज मी, सुनिए, क्या रिश्तों की दुकान यही है?
ए, जी। ए, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, सौ फीसदी यही है। आप सही मौके पर सही जगह पे आई हैं। बैठिए।
लीजिए
थैंक यू मिस्टर। क्या आप बताएँगे रिश्तानंद जी कौन हैं?
अरे, मैं हूँ इस दुकान का प्रोप्राइटर रिश्तानंद महाराज, और ये हैं मेरे असिस्टेंट
मक्खन लाल।
ओह
आ, मैडम आपकी तारीफ़?
क्या मैं आपको मैडम नज़र आती हूँ?
बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं। आपको देखकर उम्र का हिसाब लगाना पाप है।
जी जी।
भगवान मुझे कभी नहीं माफ़ करेगा। वैसे आपका नाम?
मेरा नाम
हाँ।
मिस फुलझड़ी।
मकान।
फुलझड़ी?
मक्खन लाल जी आप हंस क्यों रहे हैं?
जी। अरे नहीं नहीं देखिए वो क्या है ना अगर इस उम्र में आप फुलझड़ी हैं तो गोला बारूद बनते आपको देर नहीं लगेगी।
बड़ा सेंस ऑफ़ ह्यूमर है आप में।
आखिर चेला किसका है?
अरे गुरु आपका
हाँ तो मिस फुलझड़ी बताइए आपकी समस्या क्या है?
जी मुझे किराए का मकान चाहिए।
किराए का मकान?
किराए का मकान?
देखिए हम लोग प्रॉपर्टी डीलिंग का बिज़नेस नहीं करते।
नहीं नहीं ये नहीं करते।
हाँ।
यस I know वैसे मकान मैंने ढूंढ लिया है।
अच्छा।
बस उसे लेने के लिए मुझे आपकी मदद चाहिए।
हाँ जी मदद तो उसकी जिसने जहाँ बनाया आपको मकान दिलाया। कीजिए कब्जा डाल दीजिए अपना ताला।
You are right mister mister Rishtanand ji आप सही कह रहे हैं।
रिश्ता जी जी।
आपकी बात सोने की तरह खरी है लेकिन मकान मालिक मुझ जैसी अकेली अविवाहित माने अनमैरिड लड़की को किराए पर मकान नहीं देना चाहता।
<laughs> लेकिन क्या? हाँ क्यों?
कहता है किसी परिवार वाले को देगा।
हाँ। तो फिर आप शादी कर लीजिए।
हाँ आप शादी कर लीजिए।
ओह नो रिश्तानंद जी मैं अभी शादी नहीं कर सकती।
क्यों?
इसीलिए तो आपके पास किराए का हस्बैंड लेने आई हूँ।
अरे वाह आपने बिल्कुल ठीक सोचा। किराए के मकान के लिए किराए का हस्बैंड गुरु।
मक्खन लाल ये तो एक गंभीर समस्या है। तुम ऐसा करो कि इनकी केस हिस्ट्री तैयार करो।
हाँ। हिस्ट्री?
हाँ।
अरे ओ, ओ, ओके बॉस अभी तैयार करता हूँ। हाँ तो मिस फुलझड़ी आप कब से अविवाहित हैं?
शट अप मिस्टर रिश्तानंद जी क्या आपकी दुकान पर इसी तरह के ऊट पटांग क्वेश्चन पूछे जाते हैं?
जी।
समझते क्या हैं आप अपने आप को?
अरे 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 तो तो धक्का क्यों दे रही हैं?
अरे धीरे से धीरे से दूर से बात करिए। गुरु ये रहा आपका ऐनक।
हाँ।
पुचकार के बात करिए गुरु।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए मिस फुलझड़ी मकान न मिलने का मुख्य कारण आपका अविवाहित होना और मक्खन लाल जी चुप।
जी।
जी हाँ मक्खन लाल जी ये जानना चाहते हैं कि मकान आपको कब से नहीं मिला?
ओके ओके ठीक है। मिस्टर मक्खन लाल देखिए आपको जो कुछ भी जानना हो सीधे ढंग से जानिए।
जी।
बिल्कुल अपनी सीधी सादी सूरत की तरह समझे?
thank you mad नहीं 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 वो सॉरी मिस फुलझड़ी। अब आप अपने होने वाले मकान मालिक के नेचर के बारे में कुछ बताएँ।
अ, वो अ, वो
हाँ हाँ।
हाँ
हमेशा अपनी ही तारीफ़ किया करते हैं।
अच्छा।
ओ हाँ।
और हाँ मौका पड़ने पर तो जनाब बातों की डींग हाँकने से भी नहीं चूकते।
हाँ। तो फिर चौंकते भी होंगे।
जी?
जी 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 कुछ नहीं है। मेरा मतलब आप मकान की उम्मीद कर सकती हैं। बस आपके पति को काम बनाने के लिए मक्खन लगाना होगा।
लेकिन मेरा पति बनेगा कौन?
ठीक है ठीक है। देखिए मक्खन लगाने का काम हमारे ये मक्खन लाल जी सबसे अच्छा करते हैं।
जी हाँ अरे मिस फुलझड़ी कई फ़र्स्ट प्राइज जीत चुका हूँ।
ओह तो क्या मक्खन लाल जी बनेंगे मेरे पति?
जी हाँ जी हाँ और इनका किराया आपको एडवांस में जमा करना होगा। फ़िलहाल आप एक हज़ार रुपए जमा कर दें।
जी हाँ।
एक हज़ार? अच्छा ये लीजिए, पर सुनिए, काम तो हो जाएगा ना?
अरे गारंटी के साथ होगा। अब आप मकान मालिक से अपने पति मक्खन लाल के साथ मिलेंगी। न न न आओ मक्खन लाल आओ। भाई फुलझड़ी को अपने प्लान के मुताबिक सब समझा दिया था ना।
बिल्कुल अच्छी तरह मकान मिलते ही मैंने मकान मालिक से कह दिया मुझे ऑफ़िस के काम से दो तीन महीने के लिए बाहर जाना है।
हेलो? हाँ मैं बोल रहा हूँ। क्या एक पत्नी की ज़रूरत है आपको? वो भी इंग्लिश बोलने वाली? अच्छा अच्छा तो हो जाएगा। मेरा मतलब आपका काम हो जाएगा। आप तुरंत यहाँ आ जाइए। ओके।
किसका फ़ोन था गुरु?
कस्टमर का। मक्खनलाल तुम जल्दी से कुमारी चंचला को बुला लाओ। उसे ही टेम्परेरी बीवी बनाने के लिए ठीक रहेगा।
गुरु अरे मैं आंधी की तरह गया और तूफ़ान की तरह आया चंचला के साथ।
हेलो क्या मिस फुलझड़ी बोल रही हैं? जी हाँ मिठाई मिल गई। जी मक्खन लाल जी जी वो तो बाहर गए हुए हैं। आप आना चाहती हैं? कोई बात नहीं आ जाइए। हाँ हाँ आप ही की दुकान है। जी बहुत अच्छा।
मैं आ सकता हूँ?
आइए आइए बैठिए।
मैंने अभी फ़ोन किया था।
अच्छा तो आप ही हैं संकटा प्रसाद।
<laughs> जी हाँ।
<laughs> लगता है आपकी समस्या भी आपके अविवाहित होने का कारण है।
जी नहीं, मैं तो विवाहित हूँ।
कमाल है, आप विवाहित हैं और फिर भी पत्नी की आवश्यकता बता रहे हैं।
क्या करूँ, मजबूरी है बेटे के भविष्य की।
बेटे का भविष्य, दूसरी पत्नी, संकटा प्रसाद जी, आपने तो मुझे ही संकट में डाल दिया। सुनिए, जरा खुलकर बतलाइए क्या बात है।
देखिए, मुझे अपने बच्चे का कॉन्वेंट स्कूल में एडमिशन करवाना है और उसके लिए पेरेंट्स का इंटरव्यू लिया जाएगा और मेरी पत्नी थोड़ा कम पढ़े लिखे गाँव के बैकग्राउंड की आप समझ रहे हैं?
अच्छा। हाँ। <laughs> समझ गया समझ गया। या यूँ समझिए कि आपका संकट टल गया। यानी अभी थोड़ी देर में मैं आपकी होने वाली टेम्परेरी पत्नी से आपकी मुलाकात करवा देता हूँ। आप बस सिर्फ़ एक हज़ार रुपए जमा कर दीजिए।
एक हज़ार?
हाँ हाँ बाकी हिसाब बाद में हो जाएगा।
लेकिन भाई साहब ये रकम तो बहुत ज़्यादा है।
अजी काम भी तो ज़्यादा है सोच लीजिए। जी जी हाँ आ, आप अपने बच्चे को डॉक्टर इंजीनियर बनाने की नींव रख रहे हैं। हेलो? हाँ बोलो मक्खन लाल क्या कुमारी चंचला बाहर गई हुई हैं? कब लौटेंगी? हाँ चार दिन बाद।
रिश्तानंद जी किसे बनवा रहे हैं मेरी पत्नी? मैं देख तो लूँ।
हेलो एवरीबॉडी।
आइए मिस फुलझड़ी।
आप?
रुकिए मैं मुलाकात करा देता हूँ। संकटा प्रसाद जी ये हैं मिस फुलझड़ी हमारी दुकान की पुरानी ग्राहक। आओ आओ मक्खनलाल आओ।
नमस्ते गुरु वो मैं
और और ये मक्खन लाल इनके किराए के पति हैं।
जी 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 हाँ बिल्कुल सही पहचाना आपने।
अरे संकटा प्रसाद जी आपका यहाँ आना कैसे हुआ?
तो क्या तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो?
अरे हाँ वो
बहुत अच्छी तरह आखिर मेरे किराएदार जो हैं।
जी।
किराएदार? ये नहीं कि आपके किराएदार?
हाँ रिश्तानंद जी, मैंने इन्हीं संकटा प्रसाद जी का मकान किराए पर लिया है।
रिश्तानंद जी मेरा एडवांस वापस कर दीजिए। मैं अपनी पत्नी को इस काबिल बनाऊँगा कि वो इंटरव्यू देकर बच्चे का एडमिशन करा सके।
ठीक ठीक है ठीक है ठीक ठीक है। फिर भी सोच लीजिए आपके बच्चे के भविष्य का सवाल है।
बहुत अच्छी तरह सोच लिया है। अगर कहीं स्कूल में किराए की पत्नी का मुलम्मा उतर गया तो बच्चे का भविष्य चौपट होते देर नहीं लगेगी।
रिश्तानंद जी, मेरा भी एडवांस वापस कर दीजिए फटाफट।
हाँ।
सच्चाई जानने के बाद तो संकटा प्रसाद जी मुझे भी घर से निकाल देंगे।
ले, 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 लेकिन मैं कोई एडवांस वापस नहीं करूँगा।
मैं आप लोगों के खिलाफ पुलिस में चार सौ बीसी की रिपोर्ट करूँगी और आपकी दुकान की ईंट से ईंट बजा दूँगी, समझे?
गुरु अरे एडवांस लौटाकर छुटकारा पाओ नहीं तो सारी उम्र जेल की चक्की पीसनी पड़ेगी।
चक्की मक्खनलाल तू ठीक कहता है।
हाँ हाँ,
ये लीजिए अपने रुपए।
संकटा प्रसाद जी आपका मकान जल्दी ही खाली कर दूँगी।
मैं आपको मकान खाली करने के लिए समय नहीं दे सकता। मैं चाहता हूँ आप अभी इसी वक्त मेरे साथ घर चलें और मकान खाली करने की बात ज़ुबान पर ना लाएँ।
और? जी, संकटा प्रसाद जी,
हाँ मिस फुलझड़ी, सब रिश्तों में इंसानियत का रिश्ता सबसे बड़ा होता है। आप जब तक चाहें मेरे मकान में रह सकती हैं।
ये लीजिए मिस फुलझड़ी अपने रुपए।
ये क्या?
जी हाँ पहले ही से कम थे।
कम में ये सौ का नोट मुट्ठी में क्यों दबा रखा है? सीधी तरह देते हो कि ये लीजिए।
अरे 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 मेरा हाथ तो छोड़िए। मुड़ गया मुड़ गया टूट गया मेरा हाथ। आए मक्खन प्रसाद कोई है?
गुरु गुरु अरे गुरु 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 अरे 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 हाथ कीजिए।
अरे उठाओ मुझे संभाल के। आ, आ, आ,
अभी हल्दी लाके थोपे देता हूँ गुरु।
अरे नॉट गुरु हो जाओ शुरू। आ बंद करो दुकान डाल दो ताला बेचो पान। आए हो गया इंसानियत का बोल वाला मेहरबान। चलो पकड़ो कान और बंद करो ये रिश्तों की दुकान। दुकान।
अभी आपने Rakesh Nigam की लिखी Jhalki सुनी, Rishton ki Dukaan, निर्देशक Tasveer Abidi. और ये Jhalki आकाशवाणी लखनऊ की प्रस्तुति थी। Hawa Mahal कार्यक्रम समाप्त हुआ।